Hello students, welcome to Real Concept. आज हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं Binomial Theorem का सेकंड पार्ट। जैसे कि हमने बताया था कि पहले जो क्लास में हम लोगों ने क्या बात किया था, हम लोगों ने किसके बारे में बात किया था, एक्सप्रेशन के बारे में, एक्सपेंशन के बारे में और पास्कल ट्रायंगल के बारे में। तो उसी के बाद हमारा जो तीसरा टर्म था, तीसरा जो पॉइंट था वो क्या था हमारा, वो हमारा था फैक्टोरियल। तीसरा हमारा क्या था, फैक्टोरियल। अब ये फैक्टोरियल होता क्या है, ध्यान से देखो। कभी-कभी आप लोग जब बुक उठाओगे तो उसमें सबसे पहली चीज़ आपको क्या गिवन होगी, उसमें ध्यान से देखना, वहाँ पर कुछ ऐसे ऐसे टर्म्स, जब फार्मूले दे, फार्मूला देखोगे तो उसमें टर्म्स आपको ऐसे गिवन होंगे, जैसे कि वन फैक्टोरियल, ठीक, टू फैक्टोरियल। फैक्टोरियल को बेसिकली हम लोग, हम लोग डिनोट किससे करते हैं, ध्यान से देखो, डिनोटेड बाय, एक तो होता है आपका ये वाला, ये वाला, ठीक, और एक ये होता है जैसे एंगल टाइप का बनता है ना, वो तो एंगल कुछ ऐसे होता है, बट वो नहीं है एग्जैक्टली, ये है एकदम 90 डिग्री, समझ रहे हो। इसे और इसे दोनों टाइप से वो करते हैं। बेसिकली हम लोग जो, हम लोग ज़्यादातर जो लेंगे ये वाला लेंगे, क्योंकि ये वाला बहुत ही कम यूज़ करते हैं। वो, वो जब और भी अच्छे लेवल पे चले जाओगे, जब आप नेक्स्ट लेवल पे जाओगे तब वहाँ पर हम लोग यूज़ कर लेंगे इसको भी, ठीक है। नोटिस करते हैं दोनों टाइप से, इसको डिनोट करते हैं, ठीक है। तो अब देखते हैं कि अगर मान लो इसका एग्जैक्टली यूज़ क्या है, पहले ध्यान से देखो। एक फैक्टोरियल एक ही होगा बिल्कुल। दो फैक्टोरियल की अगर हम बात करें तो इसको हम लोग क्या करेंगे, एक्सपेंड करेंगे, two into one is equal to two. अगर थ्री फैक्टोरियल की बात करें, थ्री इंटू टू इंटू वन कितना हो गया, सिक्स हो गया। फोर फैक्टोरियल की बात करें, ये हो गया four multiplied by three two one is equal to twenty four, बिल्कुल। उसके बाद फाइव फैक्टोरियल की बात करें, क्या हो जाएगा, five into four into three into two into one is equal to कितना होगा, वन ट्वेंटी, बिल्कुल। इसी टाइप से आपको क्या करना है, जब आपको फैक्टोरियल की पर्टिकुलर बात करें, कहीं आपको ऐसे टर्म्स दे दिए, ठीक है, तो वहाँ क्या होगा, जब हम लोग इसके बाद वाला जो टर्म पढ़ेंगे वो है हमारा क्या, वो है कोएफिशिएंट के बारे में। कोएफिशिएंट जब हम लोग पढ़ेंगे तो उसमें, उसमें आपको ये चीज़ें गिवन होंगी, ठीक है।
उसमें ये चीज़ें आपको गिवन होंगी, तो उसको फाइंड आउट करने के लिए हम लोगों को क्या करना होगा, पहले ये चीज़ समझना होगा। तो उसके लिए हम लोग एक दो पॉइंट और देखते हैं, क्योंकि वो चीज़ें आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होंगी कि वो फार्मूले होंगे जो कि आपको बहुत वो करेगा, डिस्टर्ब करने वाला है। क्योंकि अगर ज़ीरो फैक्टोरियल की बात करें तो वो इज इक्वल टू वन होता है पहला। और अगर यही बात है तो ध्यान से देखो, हमें इसको, हम क्या इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, फोर फैक्टोरियल है, four into three into one, क्या हम इस चीज़ को उठा के ऐसे नहीं लिख सकते? इसको हम ऐसे नहीं लिख सकते five multiplied by four factorial. क्यों फाइव फैक्टोरियल को four into four, five into four factorial नहीं लिख सकते? बिल्कुल लिख सकते हैं। तो इसी के बेसिस पे एक फार्मूला और बना है, वो क्या है आपका एन फैक्टोरियल, यानी कि अगर एन फैक्टोरियल की बात करें तो वो क्या होगा, n minus one, sorry n into n minus one factorial, right. ध्यान से देखो, दो फैक्टोरियल की बात कर रहा है तो क्या दो है, फिर उसके बाद दो फैक्टोरियल है यहाँ पे, तो दो इंटू वन का फैक्टोरियल, वन फैक्टोरियल जानते ही हो क्या है, यहाँ पर देख लो five, five factorial, five factorial के बराबर क्या होगा, फाइव इंटू फोर फैक्टोरियल, बिल्कुल। तो ये दो, दो फार्मूले आपको नोट कर लेना है, ठीक है। उसके बारे में देखना है कि अब ये हाउ इज पॉसिबल, यानी कि ये पॉसिबल कैसे है, ये वाई मतलब ये क्यों है ऐसा, ये देखना है, ठीक। तो चलिए देखते हैं हमारा टॉपिक क्या है, फैक्टोरियल के बारे में जानना। तो फैक्टोरियल भी ये ज़ीरो फैक्टोरियल क्या है ये भी तो जानना है, क्योंकि क्योंकि ज़ीरो फैक्टोरियल के बारे में अगर आपसे पूछ लिया जाए तो आप क्या बताओगे, why zero factorial is equal to one. अब ध्यान से देखो, अगर फैक्टोरियल नंबर वन की बात करें, वन फैक्टोरियल वन आ गया, two factorial two into one is equal to two आ गया, right. Three factorial three into two into one is equal to three, sorry six factorial six, ठीक। And four factorial is equal to four into three into two into one is equal to what, twenty four. And five factorial is equal to five into four into three into two one two one is equal to one twenty, बिल्कुल। अब नोटिस करना है एक बात ध्यान से, अगर इसमें हम पाँच का भाग दे दें डिवाइडेड बाई फाइव, तो क्या चौबीस आ जाएगा? बिल्कुल। अगर हम चार फैक्टोरियल में चार को डिवाइड कर दें तो क्या छः आ जाएगा? बिल्कुल आएगा। अगर छः को तीन से डिवाइड कर दें, यानी कि आपका तीन जो ये तीस, तीन फैक्टोरियल की बात कर रहा है, अगर हम तीन से डिवाइड कर दें क्या ये आ जाएगा? दो, बिल्कुल आएगा। अगर इसको दो से डिवाइड कर दें इतना आ जाएगा एक। अगर हम इसको एक से डिवाइड करें, एक डिवाइडेड बाई एक इज इक्वल टू, यानी क्या हम इसको ऐसे लिख सकते हैं कि zero factorial is equal to one by one is equal to one, right? बिल्कुल, इट्स प्रूव्ड। समझ रहे हो कि ऐसा क्यों होता है? एग्जैक्टली इसका मीन यही है कि वो ये लेना ही पड़ेगा, क्योंकि ये हम लोगों के जब, जब ये नहीं लोगे तो ये जो सीरीज़ बन रही है, यहाँ पर देखो फाइव से डिनोट कर, फाइव से डिवाइड करोगे, फिर फोर, फिर थ्री, फिर टू, फिर वन, वन से डिवाइड करोगे तो क्या यहाँ जीरो आना चाहिए? बिल्कुल नहीं, जीरो आएगा, मैथमेटिकली पॉसिबल नहीं है। तो यही यही इसका रीज़न है, ठीक। अच्छा मान लो, ठीक है, मैं आप लोग बचपन से एक चीज़ पढ़ते आए होगे क्या कि सर अगर मान लो ए के पावर ज़ीरो लिख दिया जाए तो वो वन होता है, ऐसा क्यों होता है बताओ, बताओगे? देखो वन कितना आएगा, ए आएगा। ए स्क्वायर की बात करें, A into A, A cube की बात करें, A into A into A, right. A power four की बात करें, A into A into A into A into A, चार बार है। अब एक एक से डिवाइड करते चले जाओ, ए से डिवाइड कर दो, फिर ए से डिवाइड कर दो, ठीक, फिर ए से डिवाइड कर दो। अगर जब ए से हम यहाँ पर भी डिवाइड कर दें तो क्या आएगा, यही लिख दो, A power zero, A divided by A is equal to one, hence proved. समझ रहे हैं? तो इसके कहने का मतलब क्या है? इसके कहने का मतलब ये है कि हम लोग जब बेसिकली हम लोग जब यूज़ करते हैं क्या किसी के पावर ज़ीरो, तो वो प्रूव्ड होता है हमेशा कि इसी तरीके से अगर हम लोग प्रूव करें तो हमेशा प्रूव्ड हो जाएगा। ठीक, इसका एक ही रूल नहीं है, इसका एक और रूल है, लेकिन मैं वो नेक्स्ट क्लास में बताऊंगा, क्योंकि उसका यूज वो फार्मूला मैं तुम्हें वहाँ पर दिखाऊंगा कि क्या है वह वो मैटर, समझ रहे हैं। तो चलिए ये क्लास यही रखते हैं, इतना ही रखते हैं, ठीक है। Thank you very much and take care, और नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं। ओके।